नमस्क्रार प्यारे बच्चों, वेल्पम तो आवर चैनल एद्विला प्वाइंट, पुचली स्टार्ट करते हैं, वोक्षिप नमबर वोक्षिप नमबर 78, क्लास 9, माथमेटिक्स, इंग्लिश मीडियम चैक्टर है, surface area and volumes, volume of cube and cuboid, ठीक है बच्चों, तो हम जो surface area and volumes की रिविजन करेंगे, वोक्षिप नमबर 41 है, cube and cuboid, cube क्या होते हैं, cube और cuboid में difference क्या दिक, कि दोनों के देखें तो six surface है, लेकिन cube और cuboid में difference है, cube की सारी sides equal होती है, जबकि cuboid की सारी sides equal नहीं होती है, तो जैसे कि अब अगर अब लोडो की गोटी देखेंगे, dice को देखेंगे, तो वो cube की shape है, अपने book देख लिजिए, copy देख लिजिए, या room देख लिजिए, वो cuboid की shape है, ये example, enough है, filling the blanks, total surface area in a cuboid, ये cuboid में total surface area, total surface is, sorry, total surface in a cuboid कितने होते हैं, total surface कितने होते हैं, दोनों के 6-6 surfaces होते हैं, तो 6 हाई गया आप पे, total number of edges, cube में edges कितने होते हैं, 12 edges कितने होते हैं, 12 edges होते हैं, 12 edges होते हैं, now total number of vertices in a cuboid, किसी भी keyword के vertices, वोटेस हैंने कि, ये कोने होते हैं, वो कितने होते हैं, ये 8 होते हैं, आपको बनागे द्खा जाते हैं, तो इस तरह के shape होगी है, तो अगर हम देखे हैं, तो ये shape बन गई, ठीक है बच्चे, तो कोने क्या हैं, आपकोने ये वाले कोने होगे, और ये edge है, ये edge है, ठीक है, और ये surface है पुरा एक है, तो हम ये देख रहे हैं कि edge जो है, 1, 2, 3, 4 उपर है, 4 नीचे हैं, और 4 साइड में, तो टलबारा होगे, और surface देखो, 8 उपर है, नीचे है, और 4 ऐसे भूम रहे हैं, तो टोटल 6 होगे न, अब वर्टेस होते हैं कोने हैं, तो 1, 2, 3, 4 उपर है, और 4 नीचे है, तो 8 होगे कि नहीं होगे है, if a is the length, portion number 4, ठीक है, 1st का 4, a is the length of h of cube, cube की length a है, तो volume क्या होगा, a into a into a, यानि a cube, अगर अगर इसका, आप लिशबते हैं, cubic unit, cubic unit इस लिए है, क्योंकि आपको पता नहीं है, कि meter है, centimeter है, तो आपको SI unit देखो लिखना चाहिए, if 1 be the length, and l length है, और b breadth है, और h height है किसी keyword की, तो volume क्या होगा, वही Lbh cubic unit, इस तरह से पहला question तो पूरा हो गया, फिर ये second की बारी आई, if, question number second क्या कहता है, कि if each side of cube is double, किसी भी, q की side को double कर दिया जाए, तो चलिए side को मैं मान लेती हूं, कुछ भी मान लेती है, 1 मान ले, और उसकी side को double कर दिया जाए, ठीक है, तो left side यानि a equal to, मैंने one unit मान लिया, one unit, तो side क्या कहा रहा है, side is doubled, doubled कर दिया गया, यानि कि a हमारा two हो गया, question number two cancer है, तो volume क्या आएगा, volume क्या होता है बच्चों, volume होता है side cube, यानि a cube, तो हम एक बच्चों को कीजिए, eight आगया न, two की power three आगया, two की power three, यानि की eight times आगया, तो answer क्या होगा, eight times का answer होगा, eight गुना जादा volume हो जाएगा, question number three, match box measures, एक match box के length, bread fight ये दे रखिये है, four to three, what will be the volume, और ऐससे 10 boxes के volume क्या होंगे, देखिये, mcp 4 option में चल रहे हैं, यह question साथ कहा तक है, यह हम देख लेते हैं, पांस तक है, तो यह क्या कह रहा है, question number three, हम यही कर देते हैं, वो length, bread, फाट दे रखिया है, न तो सबसे पहले volume निकालते हैं, volume of one, one match box, एक match box की volume के आएगी, L, V, H, यानि 4 x 2 x 3, कितना है, चारज़नी आट, आठी है, 24, 24 cm cube आगिया, अब मैं निकालने का है, volume of ऐसे कितने हैं, एक packet में 10 boxes है, तो 10 match box का volume, यानि 10 x 24, 240, 240 cm cube आगिया, के लिए है, question number 3 हो गया, 9, question number 4 क्या कहता है, तो 240 कहाँ पर option है हमारा, यह option है D, first option देख लिएजी, first का है, first में तो फिलिंदर लाइंस है, second में option 8 दी था, और third में भी दी ही आए, question number 4, question 4 क्या कहता है, question 4 क्या कहता है, चलिए देखें पढ़ते हैं, space occupied by solid object is called, कोई भी solid object है, उसको जो space occupied करता है, यानि जतनी जगे गिरता, वो क्या कहलाता है, वो उसका volume कहलाता है, होगे हम बस, now question number 5, a cuberdle water tank 6 meter long है, 5 meter wide है, and 2 meter deep है, एक tank है, टंक है, ठीक है, उसमें कितने लिटर पानी वोड हो सकता है, तो सबसे पहले हम उसका volume निकालेंगे, ठीक है, हम क्या लिखेंगे, volume, volume, volume निकाला जाएगा, volume, volume of, cuboidal tank, अब cuboidal tank का volume है, question number 5 का answer, क्या होगा, LBH, यानि, 6 into 5 into 2, 36, 36, 60, 60 meter cube आ चुका है, 60 meter cube, अब यह कह रहा है कि, 1 meter cube बराबर है, 1000 liter, तो 60 meter cube कितना होगा, 60 गुना में 1000, यानि, 6, 1, 2, 3, 4, 0, liter, clear है, तो यह क्या आया है, how many liter can water hold, तो यह हो जाएगा, 60,000, 6 के बाद 4 अग, यह तो C option होगा है इसका, ठीक है, 1000 ही हो गया, और 1 meter cube हमें दिया ही होगा है, तो 6, 35, 62, 62, 1, 2, 3, 4, 4, आला तो C ही आपसर है ना, 1, 2, 3, 4, yes, और इसमें 1, 2, 3, 4, 5 है इसमें, आंसर होगा इसका, 6, तो C, ठीक है, आब यह हमें, solve करके रिखाना है, पूरा, a cuboidal vessel is 10 meter long, यह length है, यह breadth है, इतने meter wide है, how high, एक vessel है, must be made to hold, 16,000 liter इसमें liquid आजाए, तो यह cuboidal बरतन है, 16,000 liter water इसमें आना चाहिए, आप question को हम start करते है, question number 6, question 6 में क्या दिया हुआ है, आपको length दे हुई है, 10 meter, ठीक है, breadth है, 8 meter, और height हमारे पास है नहीं, तो इस question को हम कैसे करेंगे, हम वो ही लिखेंगे, जो volume है, volume और, cuboid, है ना, cuboid vessel है, तो इसका volume, L, V, H होता है, और वो कितना है, L hat 10, into 8, into H, यानि यह हो गया, 80 H, ठीक है, meter cube, अब हमारे पास, क्या दे रखा है, कि, यह कोई दिया हुआ, इसको छोड़ दिजिए, यहीं पर, 16,000 L, जो है, होता है, तो, 1 meter cube मे, 1000 L, जिसको, हम meter cube में बदलेंगे, ठीक है, तो, फिर इससे, हम यहां से, लिटर से, हम इसका volume, निकालेंगे, volume कितना है, हम यह जानते है, कि 16,000 L में, कितना meter होगा, तो, हम पहले लिखेंगे, कि 1000 L में, 1 meter cube होता है, तो, 1 L में कितना होगा, कम करेंगे, तो, कम area होगा, ठीक है, 1 बटा 1000 होगया, तो, हम इस 16,000 L में, कितने meter cube area आएगा, तो, 1 by 1000, into 16,000 करेंगे, 16,000 meter cube तो कितना है, 3 0 से 3 0 काट दिजिए, 16 meter cube आगा, सिधी सी बात है, आप ऐसे भी लिख सकते हो, 1000 इतना है, तो, 16,000 16 के बराबर होगा, तो, from 1, from 1, जो volume है, volume हमारा आगया, 16 equal to 80 H के, तो, ये तो volume आगया, ये तो volume आगया, तो और अब H कितना आगया, 16 by 80, इसको आप काट लिए, कितना आएगा, बताएए, 16,000 पंजे, तो ये meter आगया, तो ये आगया, 0.2, 0.2 meter आणसर इसका आएगा, यानि कितनी height उसकी होनी चाहिए, Now, next question है, तो यह question कौन सा था बिटा, question number 6 था, question 7 की बारी आई, question 7 की बारी आई, question 7 में, सबसे बने तुम्हें यहाँ पर निशान लगा दूँ, ताकि आपको यह आतर है समझे, question 7 की बारी है, a metallic sheet, एक metal की sheet है, of rectangular shape, वो rectangle की shape में है, जिसके dimension यह length और breadth दे रखी है, from each one of its corner, a square, इसके corner से एक square निकाल ले आता है, तो चलिए हम rectangular की sheet बना लेते हैं पहले तो, यह देखें, metallic sheet इस तरह की होगी, बन गई, ठीक है, question number 7, question number 7 में, इसके dimension यह लेंद्ध है, 48 cm, और breadth यह लेंद्ध है, और breadth है, 36 cm, clear है, और 4 कोने से 8 cm, cut off किया गया, तो cut off कुछ ऐसा किया गया हो, ठीक है, यह देखें ध्यान से, यह इस तरह से, काट लिया गया, तो यह काटा गया है, यह shape काटा गया है, यह इस तरह से यह काट लिया गया है, हम यह ऐसे मान के चलते कि यह काट लिया गया, यह यानि 8 cm है, यह भी 8 होगा, यहां भी 8 है, यहां भी 8 है, यह भी 8 है, 8, 8 क्योंकि square type में काटा है न, इसने कहा है, square का काटा गया है, आप इसे जो बच लिया हिस्सा, इसको box, अभी हिस्सा हटा दिए, आप इसको क्या करें अंदर की तरफ जाएगा, यह भी उपर आएगा, यह भी उपर आएगा, यह भी उपर जाएगा, यह box type का बन जाएगा, तो open box में जाएगा, ओपर की तरफ तो कुछ है न, यह ribbon sheet का, volume निकालना है इस box का, तो volume के लिए हमें length, breadth, height पता होनी चाहिए, तो सबसे पहले हम क्य इसके लिए हम निकाल रहे है box की, जो box है, उसकी height होगी 8 cm, अब length और breadth कितनी होगी, length पूरी 48 थी न, इज़र से 8 अज़र से 8 minus कर दीजिए, तो 48 में से 16 minus किजिए, 2 आगया, 32 cm आगया, और ऐसे breadth में 8 और 8 minus कर दीजिए, 36 में से 16 minus किजिए, तो 20 cm आगया, of volume निकाल, यह volume of box, क्या होगा, l dx multiply करेंगे, 32 into 20 into 8, कितना आगया, scoop, multiply करके देखते है, तो यह तो हो जागा 32 में 64, 64 को 8 से किजिए, 8, 32, 3 आगया, 8, 44, 31, 51, और 1 के 0 आगया, 5, 1, 2, 0 cm3 आगया, इस box का volume, clear है, यह इसका answer आगया, यह नहीं से multiply किया था, now question number 8, if the volume of room, room का volume यह दे रखा है, और floor का area यह है, height पता लगानी है, तो सीरी सी बात है, volume क्या होता है, LVH होता है, question number 8 में, volume of room कितना दे रखा है, 792 meter cube, और volume, room यह क्यूबाट शेपता होता है, तो LVH, 792 meter cube दे रखा है, अब यह देखिए, कि इसमें 132 meter cube भी तो है, floor का area और area होता है, L into V, तो यह इसकी value, L into V कितना है, 132 हाँ पर रख दिया, ठीक है, into H हो गया, 792, 192, एच बराबर आगे, 792, 792 upon 132, अब इसा आप काट गीए, तो यह किसी दैगत, 6 दूनी बारा, 6 ती अठारा इकम ने, चेकम चेवरेग साथ, तो यह छेप में 11 सीरा, हाइट आगई, 6 meter, ठीक है, और 132 का पहाड़ा, 6 बार करेंगे, 6 दूनी बारा, 12 एकम ने, 6 दूनी चेवरेग साथ, तो question no.8 भी होगे, now question no.9, इता volume of q-aiden box, volume दे रख का है, length निकाला, cubical, cubical है, तो question no.9, question no.9, तो volume of q, कितना है, 5.2 meter q, volume होता है, aq, यानि 512, और 512 के factor कर लीजे, किस-किस को multiply करने पे आता है, 8 को 3 पर होना करने पे आता है, नहीं, तो 8 की 3 हो जाएगा, तो 8 पर तो 8 हा जाएगा, 8 हाइग 64 होता है, देखे, 64 को 8 से करें, 8 चुब 32, अब ताले सरती नहीं क्या होना है, तो यह आगया, meter, answer आगया, side, side ही तो बूछी थी, side या edge, now question no.9, question no.9, question no.9 किस की बारी है, 10 की बारी है, 9 तो हो गया, volume of cubical box दे रख का है, possible dimension बताने है, तो cubical, cuboidal, sorry, cuboidal है यह, question no.10, volume of cuboidal box दे रख का है, 48 cm cube, अब 48 cm cube है, तो इसके dimension क्या क्या हो सकती है, 48 कैसे कैसे आता है, तो 48 के factor करके देख लो, ठीक है, तो 48 क्या factor कर लो, 48, 3 ही factor करने है, तो क्या क्या हो सकता है, बताहीं, आप मालेजीए, प्रेकी यह 4 से 14, 4 1, 4 9, 4, 4 3 हो सकता है कि नहीं हो सकता है, ठीक है, और भी हो सकते हैं, बहुत सारे इसके expected हैं, जरूने की यही है, यह कह रहा है कि possible dimensions क्या हो सकते हैं, तो एक तो यही हो गया, कि L, B, और H, हमारे आगे 4 cm, 4 cm, 3 cm, यह आप height 3 हो सकता है यह 4 हो सकता है तो ऐसे आपको हो सकते हैं तो comment box में आप लोग बताएगा कि और क्या possible dimension हो सकते हैं आपके comment का हमें इंपिजार रहेगा take care bye bye share and subscribe ना भूले